दोस्तों नमस्कार, मैं जगन्नाथ गौतम, Desh Rojana यूट्यूब मंच पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आमतौर पर बहुजन समाज की मुखिया बहन मायावती या तो किसी के साथ चुनावी गठबंधन करती नहीं है और चुनावी गठबंधन करती हैं और उस चुनाव में मतलब उस चुनाव की समाप्ति पर उनका एक फार्मूला, तय फार्मूला है कि जिस पार्टी के साथ वो मिलकर चुनाव लड़ती हैं, अपनी हार का या कम सीटें आने का ठीकरा उस पार्टी पर फोड़ देती है। बड़ी उम्मीदों के साथ इस बार एक बार फिर इनेलो और बसपा का haryana में चुनावी गठबंधन हुआ था। मायावती ने कई बड़ी जनसभाएं भी haryana में की और उनने बड़ी तादाद में शायद 20 उम्मीदवार बसपा के खड़े हुए थे, एक भी उम्मीदवार नहीं जीता। एक जिस एक ही सिर्फ जो है जमानत बचाने में कामयाब रहा, बल्कि बाकी सब जितना मैंने देखा है, पढ़ा है, यदि मैं गलती नहीं कर रहा हूं तो बसपा के भी एक उम्मीदवार की एक को छोड़ के जमानत नहीं बची। और जैसे ही चुनाव परिणाम आए, मायावती ने एकदम हल्ला बोल दिया कि जातिवादी जाटों ने हमें वोट नहीं डाले, बसपा उम्मीदवारों को वोट नहीं डाले और पल्ला झाड़ लिया। अरे भाई, आप, आप तो कभी haryana में, यानी बसपा तो तीसरी बड़ी ताकत haryana में रही है, आपकी ताकत का क्या हुआ? लाइन लगी होती थी बसपा के टिकट के लिए haryana में भी, चाहे दिल्ली हो चाहे haryana हो। तो आपकी अपनी खुद का क्या हुआ? आपने खु-, आपकी खुद की अपनी ताकत का क्या हुआ? क्या आप टोटली अभय चौटाला या इनेलो पर डिपेंड थे जीतने के लिए, चुनावी जीतने के लिए? तो जो स्थिति haryana में बसपा की रही है, उत्तर प्रदेश में तो मायावती या बहुजन समाज पार्टी जमीन पर लेट गई है।
दोस्तों, आपको याद होगा कि 2019 के लोकसभा चुनावों में सपा और बसपा का चुनावी गठबंधन हुआ था और उस चुनावी गठबंधन में बसपा के 10 लोकसभा के उम्मीदवार जीते थे, यानी 10 सीटें जीती थी और सपा के मात्र 5 उम्मीदवार जीते थे। लेकिन जैसे ही चुनावों के परिणाम आए, एकदम ठीक रहा, अखिलेश यादव और सपा के सिर पर फोड़ दिया कि इनके कारण हमारे उम्मीदवार नहीं जीते। और जो पहले घोषणा कर रही थी कि ये चुनावी गठबंधन हमारा सपा बसपा का गठबंधन हम हमेशा रहेगा भाजपा कांग्रेस को हराने के लिए, 2 मिनट नहीं लगाए चुनाव खत्म होने के बाद और चुनावी गठबंधन तोड़ दिया। यदि आपको सपा से गठबंधन करने पर घाटा हुआ था तो जब बाद का जो 2024 का लोकसभा का चुनाव लड़ा तो तब तो सपा के साथ आपने गठबंधन नहीं किया। सपा के गठबंधन के साथ आप 10 सीटें जीतने में कामयाब रहीं और सपा के बिना जब चुनावी गठबंधन के आप उत्तर प्रदेश में लड़ी तो जीरो बटा सन्नाटा। और हम ज़्यादा कुछ कहना नहीं चाहते, लेकिन जो बसपा या मायावती जी पर कुछ समय से आरोप लग रहे हैं और जिस तेजी से बसपा का पतन हो रहा है, उसका ग्राफ नीचे जा रहा है, तो बहन मायावती को अपने गिरेबान में झांकना चाहिए कि उनके सपोर्टर पार्टी से क्यों किनारा करते जा रहे हैं, पार्टी लगातार चुनाव क्यों हार रही है, चुनाव दर चुनाव दर, हार पर हार, हार पर हार, और उन हारों का ठीकरा अपने खुद के नेतृत्व को नहीं, अपनी नीतियों को नहीं, अपनी कमियों को नहीं, हमेशा दूसरे के सिर पर फोड़ती है। हम चाहते हैं कि विपक्ष मजबूत रहे। उत्तर प्रदेश देश का सबसे बड़ा राज्य है। बसपा हो या कांग्रेस हो या सपा हो, लोकतंत्र में विपक्ष का मजबूत होना बहुत जरूरी है और विपक्ष मजबूत है तो असली लोकतंत्र है। लेकिन उत्तर प्रदेश जो गढ़ है उसमें ही बसपा की दुर्गति लगातार हो रही है और जहां भी वो चुनाव लड़ने जाती हैं उनके उम्मीदवार ना के बराबर जीत रहे हैं, यानी लगातार बसपा का ग्राफ नीचे जा रहा है और बसपा का जो ग्राफ है नीचे जो जा रहा है, बहन जी को उन पर चिंतन करना चाहिए, अपनी कमियों को, अपने गलत फैसलों को, उनका भी पोस्टमार्टम करना चाहिए कि उनके फैसले भी गलत हैं। और चूंकि सर्वे सर्वा वही हैं, उनके बाद और किसी का कोई महत्व नहीं है। जो पदाधिकारी हैं वो सिर्फ और सिर्फ नाम के हैं, वो कब किसका पत्ता काट दें, सुबह उठें, कब किस पदाधिकारी को हटा दें, कुछ पता नहीं चलता। यानी बसपा में पूरी तानाशाही है। और शायद ये भी एक बड़ा कारण है कि बसपा में खुद आंतरिक लोकतंत्र नहीं है, वहाँ और किसी की नहीं सुनी जाती। जो बहन जी कह दें वही अंतिम सत्य होता है। इसी के चलते शायद बसपा लगातार पतन की ओर अग्रसित हो रही है। मैं क्षमा याचना सहित कहना चाहूँगा कि मैंने जैसे पहले कह दिया कि बसपा जैसी पार्टियों का जो बहुजन समाज का प्रतिनिधित्व करने का दावा करती हैं, पिचासी प्रतिशत बहुजन समाज के हितों की बात करती हैं, तो जो काशी राम जी के ज़माने में, मान्यवर काशी राम जी के ज़माने में जिन्होंने इस पार्टी की नींव रखी थी, उन्हें नए सिरे से उसी पैटर्न पर चलकर पिचासी प्रतिशत बहुजन समाज को साथ लेकर आगे बढ़ना होगा, तभी बसपा सत्ता में लौटने की सोच सकती है। यदि बसपा अब पिचासी प्रतिशत को जोड़ने में कामयाब नहीं रहती है और अब तो वो पिचासी प्रतिशत बहुजन समाज भारी संख्या में उनसे रुष्ट है, खिसक रहा है, यानी मुस्लिम समाज तक भी अब उनके साथ दिखाई नहीं दे रहा है। तो बहन जी से आग्रह है वो अपने अंदर की खामियां खोजें, उनको दूर करें और नए सिरे से पार्टी को मजबूती प्रदान करें, जिससे कि वो बहुजनों को, बहुजनों की आकांक्षाओं पर खरी उतरे और सत्ता में आकर उनके हितों के लिए काम कर सके। तो दोस्तों, ये था मेरा मुद्दा कि haryana में जो बसपा इनेलो का चुनावी गठबंधन हुआ था, चुनाव परिणाम आते ही mayawati ने उसका ठीकरा जाटों के ऊपर मतलब फोड़ दिया और वो भूल गई कि वो जब जाटों के ऊपर ठीकरा फोड़ रही थी कि उन्होंने बहुजन समाज के उम्मीदवारों को वोट नहीं दिए, तो उन्हें ये भी ध्यान रखना चाहिए कि इनेलो के मुखिया खुद अभय चौटाला भी चुनाव हार गए। तो क्या वो ये कहें कि वो दलितों ने उनको वोट नहीं दिए इसलिए अभय चौटाला हार गए? तो इस तरीके की बातचीतें, इस तरीके की बातचीत जिसके साथ चुनावी गठबंधन हो, कड़वी भाषा और कड़वी बाता, बातें नहीं होनी चाहिए। इसका ध्यान बहन mayawati को रखना होगा। तो दोस्तों, ये था मेरा आज का मुद्दा। देखते रहिए Desh Rojana. नमस्कार।
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।